बाबा ददुवाल पजाओ गुरुकार बचाओ इनारा आजकाल हर्याना दे सिख हलके विच गुंज रहा है गुर्द्वारा सहव सिरी गुरु तेग भादर शहीद मार्ग मेन चोंक चीका विखे सिख समाज दी मीटिंग होई इस मौके हर्याना सिख समाज नादी कमेटी बनाई गई जिस विच सरप्रस्त बलदेव सिंग खालसा टुहाना प्रिंसीपल सरदार देदार सिंग नलवी सीनियर मीत परदान जगविंदर सिंग माखा उपपरदान गुर्मी सिंग सिवान जर्नर सकतर कुलवंत सिंग नंगला खजानची मास्टर दर्शन सिंग बराडी तो इलावा समाज सेवी दलीब सिंग मठाडू नू मेंबर नियुक्त किता गया इस मौके कमेटी दे विश्तार दी जिमेदारी परदानू सोंपी गई है इस मौके जिते वड़ी गिंती विच सिख पाई चारदी लोका ने पाग लिया उती कुछ मते भी पास किते गे जिस विच पहला मता हर्याना सरकार नू हर्याना दे सिखान देता आर्मिक मामले विच किसी भी तरह दी दखल अंदाजी नहीं करनी चाही दी खास कारके हर्याना सिख गुर्द्वारा प्रवंद कमेटी दे प्रवंदा विच दूसरा मता बाबा बलजी सिंग दादुवाल जो की कती तोरते गैर कानूनी मुखी है उननों 13 अगस्त 2014 वीतों उक्त मुखी द्वारा किते गे सारे काम जा किते गे खर्चे कथी तोरते गैर कानूनी ने हर्यान सरकार ने उस द्वारा किते सारे कमा दा ओडिट करवाउन अते दोशी पाई जान ले एक उच्च पदरी कमेटी दा गठन किता है कानून अनुसार कारवाई होनी चाहिए है क्योंकि सिख मर्यादा अनुसार हर्याना दे इतिहासिक गुर्द्वारे सहबान सिख संगत दी जायदा तै इसलिए हर्याना कमेटी दी स्तापना ले संगर्श करन वाली हर्याना दी सिख संगत आज वी उना नाल सला करके सरकार हर्याना दे गुर्द्वारे सहबाना दा परवंद इस कमेटी नुसों पे पजमा पता बाबा ददू वाल पजाओ गुरुकार बचाओ आद मते पास किते के सान इस मोग के फैसला किता गया कि जिते पूरे हार्याना वीच मींटिंगा किते जान गया गुर्दवारा थड़ा सहव चेडवडी लाडवा विखे हर्याना सी गुर्दवारा परवंद कमेटी वलों बंदी सिंगांदी रहाई वास्ते करवाएगे अर्दास समागम विच शिर्कत करन पहुंची सिरी गुरु तेग भादर ब्रगेड दी परदान बीबी अनुरादा पारगवलों अपने विचार रागदे होई सिख संगत आते आगवा नुपर जोर अपील किती की आज सिख कौम नुँ अपने हाक लैन वास्ते एक जुट होन दी लोड है सिख कौम जातपात विच वंडी होन करके अपने हाक नहीं लै पारी जोदो की पार्त विच भी नहीं पूरे विशव विच सिख हर पखतों एक मजबूत समाज है इस वास्ते सारे सिख समाज नुँ एक निशान थले अते एक सिदांत गुरू गर्ण सहीव जी दी ओट लैके अपने हाक लैन वास्ते काम करन दी लोड है उन्हाने कहा कि बहुत वड़ी काट सिख अगवाई दी वी नजराउं दी है इतिहास विचों आसी देख देया कि पहले समय विच सिख आगू आप अगे होके कौम ली हाक लैन वास्ते लड़ दे सी अते जाता मोर्चा फते होंदा सी जा फिर आगू शहीद होंदे सी उन्हान दा फर्जय की हर वार्दी तरह इस वारवी आपसी मत पे दा शिकार ना होवन अते ना अपने अपने सवार्थ दी पूर्थी वास्ते कौमी हितानू सरकार अगे विचना करन वाहे गुरुजी का खालसा वाहे गुरुजी की फते सिंग बंदियों की रिहाई के लिए शिरुमणी गुरुद्वारा प्रबंदक कमेटी के प्रधान जी ने एक कमेटी का गठन किया है लेकिन आपसी ताल मेल ना होने के कारण और सहमती का अभभाव होने के कारण कमेटिया इधर उधर जा रही है सिंग बंदियों की रिहाई के लिए जो इस कमेटिय का गठन किया गया है अगर आपसी ताल मेल नहीं होगा तो सिंग बंदियों की रिहाई के लिए मिलकर आवाज नहीं उठाई जा सकती बड़ी बड़ी संस्थाएं, बड़ी बड़ी कमेटियां सिख समाज के हितों के लिए, उनके हितों की रक्षा के लिए बहार से, फंड इकटा करती है, करोडों अर्बों रुपे इकटे करती है लेकिन जब सिख समाज के अधिकारों और हितों की रक्षा की बात आती है तब आपसी ताल मेल नहीं बन पाता क्यों नहीं सिख समाज इकटा होता देखिए, श्री गुरुतेक बहादुर जी की बेटी, श्री गुरुतेक बहादुर जी की अपार कृपा से सिंग बंदियों की रिहाई के लिए लगातार प्रियासरत है और आपको पता है कि पियमों से हमें एक संदेश भी आया है सिंग बंदियों की रिहाई और कुछ मांगों को लेकर जो धर्णा प्रदर्शन एक मई को जंतर मंतर पर किया गया था उसमें एक विभाग को नियुक्त किया गया है एक आफिसर को नियुक्त किया गया है हम डटकर उसकी पैरवाई कर रहे हैं और हर संभव प्रियास कर रहे हैं तो आप सभी से मेरा ये अनुरोध है कि सभी कमेटी के मेंबर साहिबान आपसी ताल मेल बनाए ताकि हमारे सिंग बंदियों को समय से रिहा किया जाए श्री गुरु तेग बहादुर ब्रिगेड गुरु साब से अरदास करती है कि कमेटियों और सिंग समाज का ताल मेल होकर सब इकटे हो और आज सिंग समाज के हितों की रक्षा के लिए हम आगे आए श्री गुरुतेग बहादुर ब्रिगेड हमेशा ही अपने सिक समाज के लिए तैयार है उनकी आवाज उठाने के लिए आगे आती रही है और आती रहेगी आप सभी अपना प्यार आशिरवाद और सहयोग श्री गुरुतेग बहादुर ब्रिगेड को देते रहें हम निरंतर युही प्रियास करते रहेंगे सिंगबंदियों की रिहाई के लिए हम अरदास करेंगे और बहुत ही जल्द सिंगबंदी रिखेंगे अनुरादा पारगव ने कहा कि ऐसे आगवनू कौम कदे माफ नी कर दी जो अपने कौम नाल गद्दारी कर देने इस वास्ते सारी सिख कौम अते अगवाई जिमेवारी नाल कौमी हितानू मुख राखके एक जुट होवो जतेदार बलजी सिंग जी दादुवाल जग जी सिंग काहलो जी सर्ब जी सिंग विर्क कंवल जी सिंग अजराना अते हरेना गुर्दवारा कमेटी मेंबर अते 22 संक्ता ने एनास मागमा विच हाजरी परी साड़े यूटूब चैनल नूँ सब्सक्राइब करो करो